Mumbai cruise drugs case को लेकर एनसीबी के जोनल डायरेक्टर sameer wankhede पर एक गवाह ने आठ करोड़ रुपए रिश्वत लेने का आरोप लगाया। इसी बीच sameer wankhede की मुश्किलें बढ़ सकती है। दरअसल एक अन्य ड्रग्स केस के गवाह शेखर कांबले ने दावा किया है कि sameer wankhede ने उनसे सादे कागज पर साइन कराए थे। खारघर में एक नाइजीरियन की ड्रग्स केस में गिरफ्तारी हुई थी। इस केस में शेखर कांबले गवाह बनाए गए थे और जब aryan khan drugs case चर्चा में है और sameer wankhede पर रिश्वत लेने के आरोप लगे हैं तो शेखर कांबले ने भी दावा किया है कि नाइजीरियन ड्रग्स केस में उनसे दस से बारह सादे कागज पर साइन कराए गए थे। नाइजीरियन ड्रग्स केस में एनसीबी के पंच रहे शेखर कांबले ने कई खुलासे किए। शेखर कांबले ने बुधवार को नवी मुंबई के कोपर खैरने थाने में शिकायत दर्ज कराई। उन्होंने शिकायत की कि उनकी जान को खतरा है। शेखर कांबले ने आरोप लगाया कि कार्रवाई के दौरान sameer wankhede ने दस से बारह कागज पर हस्ताक्षर कराए थे और कुछ ना होने की बात कही। शेखर कांबले ने बताया कि उन्हें बुधवार को एनसीबी ऑफिस से अनिल माने नामक ऑफिसर उनका फोन आया और एनसीबी ऑफिस में आकर उनसे मिले, ऐसा कहा। aryan khan drugs case में एनसीबी के गवाह प्रभाकर शैल ने हलफनामा देकर दावा किया था कि उससे एनसीबी ने दस सादे कागजों पर हस्ताक्षर करवाए। प्रभाकर शैल खुद को किरण गोसावी का बॉडीगार्ड बता रहा था। किरण गोसावी वही शख्स है जिसकी फोटो आर्यन के साथ वायरल हुई थी। उन्हें एनसीबी ने अपना मुखाबिर बताया था और प्रभाकर शैल के मुताबिक उन्होंने किरण गोसावी को सैम डिसूजा नाम के एक शख्स से बात करते हुए सुना था कि पच्चीस करोड़ रुपए की डील है और उसमें आठ करोड़ sameer wankhede को देने हैं। तो आपको इस पर क्या कहना है कमेंट बॉक्स में हमें बताएं। जुड़े रहिए हमारे साथ next nine life से। सुरभि की रिपोर्ट।